अगर मैं आपको कहती हूँ एक लड़का आपके लिए देखा जा रहा है जिसके पास पैसा बहुत है, पर उसके नाम पर चार केसेस और बस चार मर्डर केसेस ही पेंडिंग है, करोगे शादी? आप उस पर्टिकुलर दुकान में जाओ, वहाँ पर बहुत सस्ते में कपड़ा मिल रहा है, पर जो दुकानदार है उसके नाम पर स्मगलिंग, इलीगल वेपन, बहुत सारे चार्जेस पेंडिंग है। क्या आप उसके दुकान से कोई राशन वगैरह खरीदोगे या फिर कोई कपड़ा खरीदोगे? और या फिर इसको छोड़ दीजिए, ये नहीं, जो दुकानदार है उसका जो बेटा या फिर बेटी है उससे आपका रिश्ता तय हुआ है, करोगे उस घर में शादी? अगर नहीं में आपका आंसर होता है तो ज़रा सोच करके देखिए क्यों नहीं, वाई। ये सारे सवालों के साथ इस वीडियो का कोई कनेक्शन नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, पर फिर भी आपको जानना पड़ेगा because you are an Indian, ठीक है। छोटा सा रिक्वेस्ट, एक लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ऐसे सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आप तक पहुंचाते हैं ताकि आम जनता को जागरूक बनाया जा सके। सो हाय एवरीवन, मैं हूं एडवोकेट पापिया और आप देख रहे हो डिकोड The Law. तो Electoral Bonds क्या है? ये Electoral Bonds जिसको लेकर के Supreme Court में केस फाइल किया गया है। अब ये केस लंबा चल रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर Supreme Court कुछ ऐसा टिप्पणी किए है या फिर कुछ ऐसा ऑब्जर्वेशन दिए है, ये आप सभी लोगों को जानना पड़ेगा। तो Electoral Bond मीन्स एक ऐसा मनी इंस्ट्रूमेंट जिसके तहत अगर मैं सपोज पर्टिकुलर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को कुछ फंड, पैसा वगैरह देना चाहती हूँ, ठीक है ना, वो कोई भी पार्टी हो सकता है, फंड करना चाह रही हूँ, पर मैं ये भी चाहती हूँ मैंने फंड किया है, मेरा नाम बाहर नहीं आनी चाहिए, ठीक है, तो मैं कर सकती हूँ। The answer is yes. Electoral bond कुछ इस तरीके से ही काम करता है। अभी ऐसे में Supreme Court में ये मुद्दा गया क्यों, कौन सा इसका फैक्ट्स है? अभी एक सिविलियन होने के नाते, एक भारतीय नागरिक होने के नाते कुछ क्वेश्चंस मेरे मन में है जिसका आंसर मैं आप लोगों से डिमांड करती हूँ। एक ऐसा बॉन्ड जो खरीदने के बाद मैं कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को फंड दे सकती हूँ, एब्सोल्युटली आपका जो परिचय है उसको गुप्त रखा जाएगा। डिफरेंट डिनोमिनेशंस में ये आता है, कुछ इस प्रकार से दिखता है Electoral Bond. आप एक हज़ार से लेकर के दस हज़ार, दस लाख, एक करोड़ तक Electoral Bonds वगैरह खरीद सकते हो। Electoral Bond का जो लिमिट रखा गया है वो एक करोड़, बट एक इंसान कितने भी बॉन्ड इस प्रकार से खरीद सकता है, उसके ऊपर कोई लिमिट लगाया नहीं गया है। यानी कि आप एक एक करोड़ के पांच बॉन्ड बिल्कुल खरीद सकते हो, तो वहां पर हो जाएगा पांच करोड़। सीक्रेटली, खुफिया तरीके से आप फंड वगैरह कर रहे हो। इस तरीके से Electoral Bond खरीद करके कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज को पैसा वगैरह दे रहे हो तो इनकम टैक्स एग्जेम्पशन भी आपको मिल जाता है। So section thirteen A of the income tax act, ये आप याद रखिएगा। ये बॉन्ड का वैलिडिटी होता है पंद्रह दिन, यानी कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर जिस प्रकार से आप बैंक में चेक डालते हो आपको इनकैशमेंट करके कैश वगैरह दिया जाता है, मतलब पैसा दिया जाता है, उसी तरीके से जो पॉलिटिकल पार्टी को आप ये फंड दे रहे हो वो पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये इनकैशमेंट उसका करा लेंगे। अब ये मिलेगा किधर से? आपको सिलेक्टेड एस बी आई।
जो सरकार चूज करके रखे है उसी बैंकों के ब्रांच में आपको ये बॉन्ड मिल जाएगा। कौन सा पार्टी एलिजिबल होंगे? जिनको इलेक्शन में बस एक परसेंट वोट मिल गया है वही एलिजिबल बन जाएंगे, मतलब पैसा उठा लेंगे। अभी ऐसे में होता क्या है, तो Supreme Court के पास ये क्वेश्चन था डिसाइड करने के लिए, अगर इस तरीके से फंड किया जाएगा गुमनाम लोगों के द्वारा तो पार्टी क्या उनके बातों में नहीं चलने लग जाएंगे? उनको फेवर करने के लिए देश में कानून उनके लिए जिस तरीके से उनका बेनिफिट होता है उस तरीके से नहीं बनाया जाएगा। यहाँ पर बात को समझिए, ये बात आपकी और मेरी नहीं है, ये बड़े-बड़े corporate giants, tech giants, edtech giants, ये सब लोगों का बात है। उनका और भी कहना है, क्या इस तरीके से करप्शन को प्रमोट करना नहीं होगा? क्या इस तरीके से डेमोक्रेसी का खंडन करना नहीं होगा? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन कहता है देश एक sovereign socialist secular democratic republic है, तो डेमोक्रेसी को खत्म करना नहीं होगा। अब इस तरीके से फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 19, 14 एंड 21 का वायलेशन करना नहीं होगा। राइट टू इंफॉर्मेशन यानी कि जानने का अधिकार, इसको उल्लंघन करना नहीं होगा। These are the question, इसको Supreme Court के पास रखा गया है। अभी ऐसे में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है that is transparency, यानी कि स्पष्टता। वोट तो आखिर में जनता देती है, जनता वोट दे, राइट? हमारे देश डेमोक्रेसी है, तानाशाही नहीं है। डेमोक्रेसी का एक मेन फीचर है transparency यानी कि स्पष्टता। जो देश का नागरिक है उनको ये हर एक चीज जानने का अधिकार है। बट ऐसा कहा जा रहा है Supreme Court में, हमारे अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी, उनका कहना है दैट आर्टिकल 19 क्लॉज 1 ए के तहत देश के नागरिकों के पास कोई भी अधिकार नहीं है Electoral Bond के थ्रू सरकार के पास किस तरीके से पैसा आ रहा है, इसमें सिटीजन्स को बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आखिर इतना पैसा क्यों लग रहा है? क्योंकि देखिए, जो दिखेगा वो बिकेगा। तो जो पार्टी ज्यादा एड कैंपेन, प्रमोशन वगैरह, ज्यादा एडवर्टाइजमेंट वगैरह करके आपके नजर में आ जाएंगे, उसी को ही तो आप वोट देंगे, और बाकी अदर्स जो छुप जाएंगे उनको वोट ही नहीं मिलेगा, ठीक है ना। So that's the basic thing. ऐसे में क्वेश्चन यहाँ पर ये होना चाहिए, सोर्स ऑफ मनी क्या है, रादर देन आस्किंग कहाँ पर खर्च किया जा रहा है, क्योंकि इलेक्शन के टाइम पर यह आपको और मेरे को सभी को पता लग जाएगा किसको घड़ी दिया गया, किसको बिरयानी खिलाया गया, किसको हॉटपॉट दिया गया, किसको प्रेशर कुकर दिया गया, ये सब कुछ आपको और मेरे को दिख जाएगा। तो यहीं पर यह सवाल उठाया गया, जो लोग इस केस को फाइल किए वोट देंगे जनता, तो जनता अगर वोट दे रहे हो तो जनता के पास ये अधिकार बिल्कुल होना चाहिए मनी का सोर्स क्या है ये जानने का। तो यहीं पर ये साफ-साफ जाहिर हो जाता है, वोट जीतने के लिए माफिया प्लस मनी दोनों ही जरूरी हो जाता है। आप जिनको दामाद तक नहीं बनाना चाहोगे, क्या उनके हाथ पर देश को सौंपना चाहोगे, देश की जिम्मेदारी देना चाहोगे? ऐसे में आपको सिर्फ एक काम करने के लिए बोलूंगी, बस इतना कर लीजिएगा।
माई नेता डॉट इन्फो यहाँ पर जाइएगा और नाम डाल करके सर्च कीजिएगा, आपको बिल्कुल पता चल जाएगा जिनको आप वोट दे रहे हो क्या उनके नाम पर कोई क्रिमिनल केस है या फिर नहीं है। इनके नाम ले लेते। अब यहाँ पर नीचे आप जाइए, देख लीजिए कितना सारे क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है। वोट देने से पहले जरूर चेकआउट कीजिएगा। सारा का सारा क्वेश्चंस जो पिटिशनर्स के द्वारा Supreme Court ऑफ India के पास रखा गया है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? ये आपको बिल्कुल भी विश्वास नहीं होगा दैट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कोई भी एक कानून नहीं है जो एक क्रिमिनल बैकग्राउंड वाला कैंडिडेट को इलेक्शन लड़ने से रोके। तो इतना ही अगर अमेंडमेंट्स वगैरह करना है, कानून को बदल देना है, तो ये छोटा सा बदलाव क्यों नहीं लाया जा रहा है? तर जो सारे कैंडिडेट जिसके नाम पर क्रिमिनल केस पेंडिंग है या फिर था, वो सारा कैंडिडेट्स इलेक्शन नहीं लड़ सकेगा। बस इतना अमेंडमेंट कर दिया जाए। पर ना, ये बिल्कुल भी नहीं होने वाला है और ये अमेंडमेंट नहीं किया जा रहा है। इसके तहत ये बिल्कुल आपके सामने और मेरे सामने क्लियर हो जाता है दैट वोट जीतने के लिए क्रिमिनल्स की जरूरत है। Now let me be very much clear to you, जो जो पार्टी को पैसा मिला है उन सभी पार्टी को लेफ्ट राइट जो भी है, ऊपर नीचे जो भी है, उन सभी लोगों को डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा जनता के पास कौन सा सोर्सेस से ये पैसा आपके पास आया है। यहीं पर आप लोगों को पता है कोई कानून वगैरह लाने के लिए एक बिल बनाना पड़ता है। अब कुछ कुछ बिल ऐसा है जिसको सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से ही पास कर दिया जा सकता है, राज्यसभा में उसको प्रेजेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है। अब वैसा एक बिल होता है मनी बिल। अब ये जो पर्टिकुलर बिल है ना, इसको एक फिनेंशियल एक्ट के तहत लाया गया था, जिसको एक मनी बिल कहा गया था। लोकसभा के तहत इसको पास किया गया था। राज्यसभा कोई कमेंट वगैरह अगर इसके ऊपर करता भी है कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। अब मनी बिल किसको कहा जा सकता है, इसको लेकर के एक बहुत बड़ा क्वेश्चन Supreme Court में उठाया गया है। पैरामीटर्स क्या होना चाहिए एक मनी बिल का। अब ये एक्ट लाने के लिए हमारे सरकार बहुत सारे एक्ट्स में अमेंडमेंट वगैरह भी किए हैं। सबसे पहला इनकम टैक्स एक्ट, उसके बाद कंपनीज एक्ट, इसी के साथ Reserve Bank of India Act, Representation of People's Act. इसमें अगर बदलाव नहीं किया जाता तो ये एक्ट को नहीं ला जा सकता है, ठीक है ना। Foreign Contribution and Regulation Act, ये सभी एक्ट्स में लगातार अमेंडमेंट्स किया गया और यहीं पर जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जी कहे इसको सिलेक्टिवली सीक्रेट रखा गया है। Solicitor General of India Tushar Mehta ji का ये कहना है दैट इसको लाया सिर्फ और सिर्फ गया है ब्लैक मनी को कंट्रोल करने के लिए, जो इलेक्शन के टाइम पर पॉलिटिकल पार्टीज को देखा जाता है स्पेंड करते हुए। अभी ऐसे में Supreme Court of India Election Commission को डायरेक्शन दिए है दो हफ्ते का टाइम दे करके कि 30 सितंबर 2023 तक जो सारा का सारा Electoral Bonds का डेटा है उसको ला करके कोर्ट के सामने प्रोड्यूस कीजिए। Till 2022 total amount electoral bond के थ्रू 9,888 करोड़ रुपीस, इसमें से 5,272 करोड़ rupees leading party Bharatiya Janata Party को मिला था, 952 करोड़ रुपीस मिला था कांग्रेस को। सोर्स ऑफ इनकम को बिल्कुल गुप्त रखा जा रहा है, ये एब्सोल्युटली एनोनिमस रखा गया है, पब्लिक में डिस्क्लोज करने का कोई प्रयोजनता ही नहीं है। इसको लेकर के बहुत बड़ा क्वेश्चन Supreme Court के पास है। फाइव जजेस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इसका जजमेंट पास करेंगे। बेंच को लीड कर रहे हैं chief justice of India justice D Y Chandrachud. अब ये सारा का सारा जो क्वेश्चन है जो पिटिशनर्स के द्वारा Supreme Court में रखा गया है, इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरा बताना please. That's it in this video. उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला है। अगर मिला एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।